हेलो दोस्तों, हम सबकी पढ़ाई में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग class tenth maths chapter four quadratic equation उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम लोग Quadratic Equation की बात करें तो जो Quadratic Equation का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है आपका ए एक्स का square plus b x plus c equal to zero, इसी फॉर्म में हम लोग Quadratic Equation को लिखेंगे। यहाँ पे जो आपका ए बी सी है वो बेसिकली रियल नंबर है। अगर आपसे पूछे जो गिवन इक्वेशन है वो Quadratic Equation है या नहीं है, तो आपको दो चीज़ याद रखना है। सबसे पहली चीज़ कि जो आपका ए है वो कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए और आपका जो हाईएस्ट पावर है वो टू होना चाहिए। यहाँ पे जो दो चीज़ दिया गया है उसको ध्यान रखना है कि ए कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए और जो आपका एक्स का हाईएस्ट पावर होगा वो टू होगा। अगर थ्री हो गया या फिर फोर हो गया तो Quadratic Equation नहीं होगा। अब हम लोग आपकी जो एनसीईआरटी बुक है एक्सरसाइज 4.1 उसको डिस्कस करेंगे। यहाँ पे जो सबसे पहला क्वेश्चन है, check whether the following are quadratic equation. यहाँ पे कुछ इक्वेशन दिया गया है, आपको चेक करना है कि Quadratic Equation है या नहीं है। तो Quadratic Equation को चेक करने के लिए बस यही दो क्राइटेरिया आपको याद रखना है कि आपका जो बेसिकली कोफिशिएंट ए है वो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए और जो आपका हाईएस्ट पावर है वो टू होना चाहिए। तो ये यहाँ जो दो क्राइटेरिया दिया गया है उसको आपको ध्यान रखना है। इसी को ध्यान रखते हुए जो एक्सरसाइज 4.1 का जो पहला क्वेश्चन है वो आपको सॉल्व करना है। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है, x प्लस वन का whole square equal to two multiply by x minus three. तो इसको सबसे पहले हम लोग सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने से पहले यहाँ जो तीन सिंपल फॉर्मूला है उसको आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहला आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जो कि आपका होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two a b. Next है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जो कि होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two a b. और जो नेक्स्ट है आपका ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, आपका होता है a plus b bracket open और बंद, और फिर आपका होता है ए माइनस बी। ये जो यहाँ पे तीन फार्मूला दिया गया है ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होता है, बहुत ज़्यादा हम लोग इसका यूज़ करते हैं। तो देखो यहाँ पे जैसे आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को देखोगे तो यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा ये बेसिकली आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यहाँ पे लगने वाला है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग फार्मूला का यूज़ करेंगे और यहाँ पे जो दूसरा आपका इक्वेशन है इसको सिंपली हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। उसके बाद हम लोग जो राइट साइड है उसके सारे नंबर को हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आ जाएंगे और इसको हम लोग जीरो बना देंगे, क्योंकि बेसिकली मेरा जो पर्पस है Quadratic Equation को चेक करने के लिए, तो सबसे पहले हम लोग इस फॉर्म की बात करेंगे। तो इस फॉर्म में लेके आना है कोई भी गिवन इक्वेशन को। तो सबसे पहले हम लोग ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं। ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two into a into b equal to, इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो टू एक्स फिर मल्टीप्लाई करें तो माइनस सिक्स। तो यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ किए हैं तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ए प्लस बी का whole square equal to a का स्क्वायर प्लस बी का square plus two a b, x का स्क्वायर एक्स का square plus one plus two into x into one आपका टू एक्स हो जाएगा, और यहाँ पे सिक्स। यहाँ पे जो भी राइट साइड में जो टर्म दिया गया है उसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आते हैं। तो आप देखो x का स्क्वायर, फिर आपका टू एक्स, आपका जो राइट साइड में टू एक्स है उसको हम लोग राइट टर्म के साथ लेके आते हैं। तो यहाँ पे प्लस में है, इक्वल के इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपका minus two x plus one और माइनस सिक्स को इधर लेके आएंगे तो आपका हो जाएगा प्लस सिक्स। इधर आपका जो राइट साइड में है टोटल जीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखो plus two x minus two x cancel out हो जाएगा, तो आपके पास x का square plus seven equal to zero, यही आपके पास बच जाएगा। यहाँ पे जो इक्वेशन आया है इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, x का square plus zero x plus seven equal to zero, और इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे। इसी इक्वेशन को हम लोग कंपेयर करेंगे quadratic इक्वेशन से। तो यहाँ पे हम लोग स्टेटमेंट लिख देंगे, compare equation one, equation one इसको हम लोग माने हैं विथ ए एक्स का square plus b x plus c equal to zero. तो इस quadratic इक्वेशन फॉर्म से हम लोग को कंपेयर करना है। तो यहाँ पे कंपेयर करने में आपको नजर आएगा जो आपका कोएफिशिएंट ए है तो आपका यहाँ पे वन हो जाएगा, बी आपका जीरो हो जाएगा और सी आपका सेवन हो जाएगा। और लास्ट में जो आपका कंक्लूजन है लिख देना है hence it is a quadratic equation. अगर आपका किसी भी इक्वेशन में a इक्वल टू जीरो हो जाता है, अगर आपका जो पावर x का पावर टू से ज़्यादा हो जाएगा तो वो इक्वेशन आपका quadratic इक्वेशन नहीं होगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। दूसरा क्वेश्चन है x का square minus two x equal to minus two, फिर bracket open three minus x bracket बंद। तो इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। x का स्क्वायर माइनस टू एक्स, अब यहाँ पे जो आपका राइट साइड है माइनस टू इससे भी मल्टीप्लाई होगा थ्री से, और फिर आपका एक्स से भी मल्टीप्लाई होगा। बस आपको ध्यान रखना है यहाँ पे जो माइनस का साइन है। सबसे पहले हम लोग अगर माइनस टू को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो आपके पास आता है माइनस सिक्स, और फिर अगर माइनस टू को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करें तो आपका बन जाता है प्लस टू एक्स, क्योंकि माइनस इंटू माइनस आपका प्लस होता है। तो बेसिकली चार साइन होता है, प्लस इंटू प्लस प्लस होगा, माइनस इंटू माइनस प्लस होगा, यही दो आपका प्लस बनेगा। अगर आपका प्लस इंटू माइनस तो माइनस बना देगा, माइनस इंटू प्लस माइनस बना देगा। तो आपको ध्यान रखना है माइनस इंटू माइनस आपका प्लस हो जाएगा। अब क्या करना है आपको कि जो राइट साइड में जो टर्म दिया गया है उसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपका x का स्क्वायर माइनस टू एक्स, यहाँ पे प्लस टू एक्स है, इक्वल की इधर आएगा तो आपका माइनस टू एक्स बन जाएगा, माइनस सिक्स इक्वल की इधर आएगा तो आपका प्लस सिक्स बन जाएगा और आपका टोटल हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे देखो minus two x minus two x add हो जाएगा, लेकिन जो साइन होगा माइनस का होगा। तो आपके पास एक्स का square minus four x plus six equal to zero, इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे और इसको हम लोग कंपेयर करेंगे जो आपका quadratic इक्वेशन का जो स्टैंडर्ड फॉर्म है।
Compare equation one with a x का square plus b x plus c equal to zero. उसके बाद हम लोग इक्वेशन वन को कंपेयर कर देंगे ए एक्स का square plus b x plus c equal to zero में। यहाँ से आपको नजर आएगा जो आपका ए है बेसिकली वन आ जाएगा और जो आपका बी है माइनस फोर और आपका सी जो है सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे कोएफिशिएंट ए बी सी का वैल्यू निकल के आ गया। वैल्यू का तो इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, बस आपको सिंपली करना क्या है कि चेक करना है कि Quadratic इक्वेशन है कि नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Quadratic इक्वेशन के लिए ए कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, आपका जो हाईएस्ट पावर है बेसिकली टू होना चाहिए। तो यहाँ देख सकते हो हाईएस्ट पावर टू है और आपका जो ए है जीरो नहीं है, तो हम कह सकते हैं hence it is a quadratic equation. आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है x minus two multiply by x plus one equal to x minus one multiply by x plus three. तो यहाँ पे आपको करना क्या है, एक एक्स को पहले हम इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस टू को फिर इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे। एज इट इज यहाँ पर भी एक्स को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस वन को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे। हम लोग सिंपली एक्स को एक्स प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दिए और फिर आपका माइनस टू को भी एक्स प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। एज इट इज इक्वल की इस साइड भी सेम प्रोसेस करेंगे, इस एक्स को इससे मल्टीप्लाई करेंगे और इस माइनस वन को फिर से इससे मल्टीप्लाई करेंगे। अब हम लोग मल्टीप्लीकेशन करते हैं, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स आ जाएगा, माइनस टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू एक्स आएगा, माइनस टू फिर multiply by one minus two आ जाएगा, equal to as it is इधर भी कर लेंगे हम लोग एक्स का square plus three x minus x minus three. अब आपको जो राइट साइड में जो भी टर्म दिया गया है उसको हम लेफ्ट साइड में लेके आते हैं। एक्स का स्क्वायर, अब इस एक्स का स्क्वायर को इधर लेके आएंगे तो माइनस एक्स का स्क्वायर, यहाँ पे आपका इसको सॉल्व करें तो माइनस एक्स, अब इसको भी सॉल्व करें तो आपका टू एक्स आएगा, इधर लेके आएंगे तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, माइनस टू है इधर, माइनस थ्री को इधर लेके आएंगे तो प्लस थ्री हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। यहाँ देखो एक्स का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास बचेगा minus three x plus one equal to zero. इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं हम लोग। अब इस इक्वेशन को कंपेयर करेंगे हम लोग विथ जो आपका Quadratic इक्वेशन का फॉर्म है ए एक्स का square plus b x plus c. लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ जो आपका ए है वो इक्वल टू जीरो हो गया है, इसी वजह से Quadratic इक्वेशन नहीं होगा। Since a below equal to zero and highest power is one not two, यानी यहाँ पे आप इस इक्वेशन में देखो ए आपका जीरो के इक्वल हो गया और जो आपका हाईएस्ट पावर है वो टू ना होके यहाँ पे कितना है वन है, इसी वजह से ये जो गिवन इक्वेशन है वो Quadratic इक्वेशन नहीं होगा। तो हम सिंपली लिख देंगे hence it is a not a quadratic equation. आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, x minus three multiply by two x plus one equal to x multiply by x plus five. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सिंपली स्टेप बाय स्टेप करते हैं। सबसे पहले इस x को यहाँ जो टू एक्स प्लस वन है इससे मल्टीप्लाई करेंगे, as it is minus three को टू एक्स प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद आपको इक्वल के साइड भी ऐसे ही करना है, x मल्टीप्लाई करना है x के साथ, फिर x को मल्टीप्लाई करना है फाइव के साथ। यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं x को टू एक्स के साथ, तो आपका टू एक्स का स्क्वायर आ जाएगा। x को फिर हम लोग वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आपका सिंपली x आ जाएगा।
As it is minus three को टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स एक्स आएगा, माइनस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री आएगा। इक्वल की इस साइड की बात करें तो एक्स एक्स से मल्टीप्लाई कर रहा है, एक्स का स्क्वायर आ गया, एक्स फाइव से मल्टीप्लाई कर रहा है आपका तो फाइव एक्स आ जाएगा। अब आपको जो राइट साइड में टर्म है इसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आएंगे। तो सबसे पहले देखो टू एक्स का स्क्वायर लिखेंगे, एक्स के स्क्वायर इधर प्लस में इधर लेके आएंगे तो माइनस हो जाएगा। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो माइनस फाइव एक्स आ जाएगा। एज it is यहाँ पे भी फाइव एक्स है प्लस में है तो इक्वल के इधर लेके आएंगे तो माइनस में आ जाएगा, minus three minus three equal to zero हो जाएगा। अब हम लोग फिर से इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे टू एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर है तो आपका एक्स का स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पे टेन एक्स बच जाएगा और आपका minus three equal to zero. आपको ध्यान रखना एक चीज का, मान लेते हैं टू एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर है तो आपको एक बात पता होगा कि एक्स के स्क्वायर के साथ कोई भी अगर नंबर नहीं होता है तो हम लोगों को पता होता है कि यहाँ पे वन होता है। तो टू से वन को माइनस करेंगे तो वन आएगा, वन को हम लोग नहीं लिखते हैं और एक्स का स्क्वायर को एज it is लिखेंगे। लेकिन अगर मल्टीप्लीकेशन की बात करेंगे तो एक्स एक्स क्या हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा और जो भी पावर है पावर ऐड हो जाता है। ये बात आपको ध्यान रखना है, मल्टीप्लिकेशन में पावर ऐड हो जाएगा लेकिन प्लस और माइनस में हम लोग एज it is लिखेंगे। या आप कह सकते हो यहाँ पे अगर हम x को कॉमन ले लें, x के स्क्वायर को कॉमन ले लें तो आपके पास टू माइनस वन बच जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ वन बच जाएगा x का स्क्वायर, तो वन को लिखेंगे नहीं, सिंपली हम लोग x का स्क्वायर लिख देंगे। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करने के बाद आपका x का स्क्वायर ही बचेगा और यहाँ पे जो वन होगा उसको हम लोग नहीं लिखते हैं। तो आपके पास इक्वेशन आ गया x का square minus ten x minus three equal to zero. इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे। अगेन इसको कंपेयर कर देंगे ए एक्स के square plus b x plus c के साथ। कंपेयर करने के बाद हम लोग ए बी सी की वैल्यू लिख देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ए वन हो जाएगा और जो आपका बी है वो माइनस टेन है और जो आपका सी है माइनस थ्री है। इसको लिखने के बाद जो आपका लास्ट में जो स्टेटमेंट है hits it quadratic equation, इसको जरूर लिखना। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। वन का क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, two x minus one multiply by x minus three equal to x plus five multiply by x minus one. तो सबसे पहले हम लोग टू एक्स को एक्स माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर आपको माइनस वन को एक्स माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। एज it is equal की इस साइड भी वही करेंगे, एक्स को एक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस फाइव को एक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू एक्स को हम लोग एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका टू एक्स का स्क्वायर होगा, क्योंकि अभी हम समझाए थे मल्टीप्लीकेशन में आपका जो पावर होगा वो बेसिकली ऐड हो जाता है। तो यहाँ पे आप देखो एक्स है पावर वन है, एक्स है पावर वन है, तो पावर ऐड हो जाएगा तो आपका वन प्लस वन टू हो जाएगा। और यहाँ पे वन है नंबर, यहाँ पे टू है, तो टू को वन से अगर मल्टीप्लाई करोगे तो टू आ जाएगा। तो आपका जो रिजल्ट हो जाएगा टू एक्स का पावर टू हो जाएगा। माइनस थ्री को टू से मल्टीप्लाई करो सिक्स, एक्स है तो एज it is लिख दो एक्स, माइनस वन को एक्स से मल्टीप्लाई करो तो माइनस एक्स, क्योंकि हम लोग वन को नहीं लिखते हैं, माइनस वन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा और वन मल्टीप्लाई बाय थ्री आपका थ्री हो जाएगा। एज it is इधर भी कर लेते हैं, एक्स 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 का स्क्वायर हो गया, क्योंकि इसका पावर वन होगा, इसका पावर वन होगा तो ऐड हो जाएगा, तो एक्स का पावर टू आ जाएगा। Minus x plus five x minus five. अब पूरे टर्म को लेफ्ट साइड लेके आ जाना है। टू एक्स का स्क्वायर, इस एक्स के स्क्वायर को इधर लेके आ जाओ तो माइनस एक्स का स्क्वायर, इसको पहले सॉल्व करो तो माइनस सेवन एक्स आ जाएगा, इसको सॉल्व करो तो यहाँ पे प्लस फोर एक्स आएगा, अगर इक्वल के इधर लेके आएंगे तो माइनस फोर एक्स हो जाएगा, प्लस थ्री माइनस फाइव को इधर लेके आ जाओ तो आपका प्लस फाइव हो जाएगा इक्वल टू जीरो। यहाँ पे देखो इसको अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो क्या रिजल्ट आएगा, प्लस का फोर एक्स आएगा। अगर हम इधर लेके आएंगे तो क्या बन जाएगा, माइनस बन जाएगा। अब हम लोग सॉल्व करते हैं, टू से वन गया, वन आ गया तो एक्स का square minus seven four eleven x, और माइनस माइनस दोनों में है इसलिए साइन आपका माइनस में होगा, लेकिन जो वैल्यू होती है वो ऐड हो जाती है, और three plus five eight equal to zero. इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे और कंपेयर कर लेंगे। कंपेयर कर लेना इक्वेशन वन को विथ ए एक्स का square plus b x plus c equal to zero, और उसके बाद आपको ए बी सी की वैल्यू लिख देना है। तो ए आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, बी माइनस इलेवन हो जाएगा और सी आपका एट हो जाएगा। इसके लास्ट में स्टेटमेंट लिख देना है, hence it is a quadratic equation. अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स का square plus three x plus one equal to x minus two का होल स्क्वायर। तो ध्यान रखना है यहाँ पे, यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यूज हो जाएगा, जो कि आपके पास ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two a b होता है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ये जो तीन फॉर्मूला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत इसका यूज होता है। कहीं भी आपको a plus B का होल स्क्वायर या a minus B का होल स्क्वायर या a का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का फॉर्म नजर आए तो आपको यही फॉर्मूला यूज करना होगा, तभी आपका जो इक्वेशन होगा वो सॉल्व होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो अब हम लोग डायरेक्ट मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ a minus B का होल स्क्वायर फॉर्मूला यूज करेंगे, x का स्क्वायर प्लस टू का square minus two into a into b. तो यहाँ पे देखो x का स्क्वायर x का स्क्वायर होगा प्लस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा और यहाँ पे माइनस फोर एक्स होगा। सबको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आते हैं। यहाँ पे देखो x का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर हो गया तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, three x plus four x आपका सेवन एक्स बन जाएगा और प्लस वन माइनस थ्री आपका माइनस थ्री हो जाएगा इक्वल टू जीरो। यहाँ पे जो वैल्यू माइनस का है वो ज्यादा है, इसी वजह से साइन माइनस का होगा। आपके पास जो इक्वेशन बन गया है seven x minus three equal to zero, इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे। इक्वेशन वन को हम लोग कंपेयर करते हैं ए एक्स के square plus b x plus c equal to zero के फॉर्म में। तो यहाँ पे आपको नजर आएगा जो आपका कोएफिशिएंट ए है बेसिकली जीरो बन गया, जो आपका हाईएस्ट पावर है वो टू ना होकर वन है, इसी वजह से हम लोग कह सकते हैं कि ये जो आपका इक्वेशन दिया गया है वो quadratic इक्वेशन नहीं है। तो सिंपली हम लोग लिख देंगे hence it is a not a quadratic equation. Next जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन है फर्स्ट का, x plus two का होल क्यूब है equal to two x bracket में आपका x का स्क्वायर माइनस वन ब्रैकेट बंद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो a plus B का होल क्यूब का फॉर्मूला लगने वाला है, जो कि आपका होता है a cube plus b cube plus three a b bracket open a plus b bracket बंद। या आप कह सकते हो एक और फॉर्मूला होता है, यहाँ पे सिंपली हम लोगों ने क्या किया, थ्री ए बी से ए को मल्टीप्लाई किए, फिर थ्री ए बी को बी से मल्टीप्लाई किए, तो आपका जो रिजल्टेंट आ जाएगा ए का क्यूब प्लस बी का क्यूब प्लस थ्री ए का square b plus three a b का स्क्वायर। तो दोनों में से कोई एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, बेसिकली इसी फॉर्मूले को आप याद रखना है। ये तो इसी का मल्टीप्लिकेशन फॉर्म है, जो यहाँ पे वैल्यू दिया गया इस फॉर्म में हम लोग चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे आपका ए का क्यूब that is x का क्यूब प्लस टू का cube plus three a b और आपका ए प्लस बी हो जाएगा। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, तो x का क्यूब प्लस टू का क्यूब आपका एट आ जाएगा, plus three into two six x आ जाएगा और आपका हो जाएगा x plus two equal to, इसको मल्टीप्लाई करो टू एक्स का पावर क्यूब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पावर टू है और यहाँ पे पावर वन है, ऐड हो जाए तो आपका पावर थ्री हो जाएगा और आपका टू एक्स आ जाएगा। जो भी वैल्यू राइट साइड में है उसको हम लोग लेफ्ट साइड में लेके आ जाएंगे। उससे पहले यहाँ पे जो भी आपको दिया गया है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। एक्स का क्यूब यहाँ पे टू एक्स का क्यूब प्लस में है तो इधर आपका माइनस हो जाएगा। अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करें तो प्लस आपका सिक्स एक्स का स्क्वायर और फिर मल्टीप्लाई करें तो प्लस ट्वेल्व एक्स और यहाँ पे आपका माइनस टू एक्स है, इधर लेके आ जाएंगे तो प्लस टू एक्स हो जाएगा और आपका एट है इधर तो एट लिख देंगे इक्वल टू जीरो। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे देखो आपका जो आपका माइनस साइन है इसका वैल्यू ज़्यादा है तो साइन तो मेरा माइनस हो जाएगा। अब हम लोग माइनस कर देंगे तो आपका x का क्यूब बच जाएगा। यहाँ पे आपका प्लस सिक्स एक्स का स्क्वायर है, यहाँ पे ऐड करेंगे तो आपका फोर्टीन एक्स हो जाएगा और आपका एट इक्वल टू जीरो हो जाएगा। इस इक्वेशन को हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे और फिर इसको हम लोग कंपेयर कर लेंगे। तो यहाँ पे जो इक्वेशन वन है इसको हम लोग कंपेयर कर रहे हैं ए एक्स का square plus b x plus c का। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि जो पावर है x की पावर टू ना होके हाईएस्ट पावर क्या बन गया आपका थ्री बन गया। तो ये भी quadratic इक्वेशन का फॉर्म नहीं होता है। तो सिंपली आपको लिख देना है since highest power is three not two, तो इसी वजह से एक quadratic इक्वेशन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है। इसमें आप देखो x का क्यूब माइनस फोर एक्स का square minus x plus one equal to आपका x minus two का होल क्यूब थ्री है। तो यानी a minus B का होल क्यूब थ्री का फॉर्मूला आपका होता है a का क्यूब माइनस बी का cube minus three a b bracket में a minus b bracket one. तो इसको हम लोग इस फॉर्म में लिखेंगे। तो हम लोग सिंपली x minus two के होल क्यूब के x का क्यूब माइनस टू का cube minus three a b और आपका x minus two इस फॉर्म में लिख दिए हैं। अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है। यहाँ पे देखो सॉल्व करने के बाद x का क्यूब माइनस टू का क्यूब एट आ जाएगा, थ्री इंटू टू एक्स आपका माइनस सिक्स एक्स आ जाएगा, उसके आपका x minus two आ जाएगा। अगेन हम लोग माइनस सिक्स एक्स को x से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर आपका माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तो सिंपली x का क्यूब माइनस एट मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो माइनस सिक्स एक्स का स्क्वायर, फिर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो प्लस ट्वेल्व एक्स आ जाएगा और जो लेफ्ट साइड में है एज it is रहेगा। अब आप एक बात ध्यान रख सकते हो, इधर देखो लेफ्ट साइड में देखो x का क्यूब है प्लस के साथ, और आप अगर इक्वल की इस साइड देखोगे तो भी आपको नजर आएगा x का क्यूब है प्लस के साथ, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाता है, क्योंकि अगर हम किसी भी x के क्यूब को इक्वल की इधर लेके जाएंगे तो आपका साइन चेंज हो जाएगा। तो इसी वजह से आप या तो यहाँ पे भी कैंसिल कर सकते हो या फिर इधर भी लेके आके तब कैंसिल कर सकते हो। तो सिंपली इस बार हम लोग इसको इसको कैंसिल कर देते हैं, तो आपके पास माइनस फोर एक्स का स्क्वायर बचा, माइनस फोर एक्स का स्क्वायर, हम माइनस सिक्स एक्स के स्क्वायर को इधर लेके आएंगे तो प्लस बन जाएगा, तो प्लस सिक्स एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस एक्स है इसको इधर लेके आएंगे तो आपका माइनस ट्वेल्व एक्स बच जाएगा, और यहाँ पे प्लस वन इधर लेके जाएंगे माइनस एट को तो प्लस एट हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। इसको अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे बच गया आपका टू एक्स का स्क्वायर ऐड हो जाएगा माइनस थर्टीन एक्स, लेकिन साइन माइनस का होगा, अगेन इसको ऐड कर लेंगे नाइन इक्वल टू जीरो। इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लेंगे, फिर कंपेयर करेंगे। तो हम लोग कंपेयर कर दिए ए एक्स के square plus B x plus C equal to zero के साथ, तो यहाँ पे ए की वैल्यू टू आ गया, बी की वैल्यू माइनस थर्टीन आ गया और सी आपका नाइन हो गया। तो हम लोग लिख देंगे लास्ट में statement, hence it is a quadratic equation. तो आपका जो Quadratic इक्वेशन का पहला एक्सरसाइज 4.1 का जो क्वेश्चन नंबर वन है, वन है, वन में आपको टोटल एट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर एट तक सॉल्व कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग इसके आगे वाले क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, कभी भी आपको अगर Quadratic इक्वेशन को चेक करने की बात करेगा कि check whether the following are quadratic equation, तो आपको यही दो चीज याद रखना है, एक कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए और जो हाईएस्ट पावर है टू होना चाहिए। अगर आपका ए जीरो हो गया, हाईएस्ट पावर टू ना हो कि कुछ और हो गया, जैसे कि वन हो गया या फिर आप कह सकते हो थ्री हो गया, फोर हो गया, तो वो इक्वेशन आपका Quadratic इक्वेशन नहीं होने वाला है। और आपका यहाँ पे तीन फॉर्मूला था, उसके साथ साथ a plus B का होल क्यूब का फॉर्मूला और a minus B का होल क्यूब का फॉर्मूला, इसको भी आपको ध्यान रखना है। A plus B का होल क्यूब का formula a cube plus b cube plus three a b और a plus B होता था। वैसे अगर हम a minus B के होल क्यूब की बात करें तो आपका a cube minus b cube minus three a b a minus b. तो यहाँ पे जो पांच फॉर्मूला है इसको याद रखना है और इस कंडीशन को याद रखना है, तो आपका जो Quadratic इक्वेशन है इजीली सॉल्व हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.